आप सभी को हमारे YouTube channel umesh sir btk में स्वागत है। आज हम आप लोगों को इंग्लिश का midline assessment 2021-22 रियल पेपर लेकर आए हैं, जिसे आप लोगों के सामने हल करके बतलाएंगे। तो चलिए चलते हैं हम हमारे वीडियो की ओर और प्रश्नों का हल करना शुरू करते हैं, जिसमें दिया हुआ है सबसे ऊपर में स्टूडेंट नेम, जिसे छात्र का नाम भरना है, और रोल नंबर, जिसमें छात्र अपना रोल नंबर भर देंगे। समय दिया हुआ है तीन घंटा, इसे तीन घंटा में पूरे पेपर को हल करके पूरा करना है। तो हम क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इंट्रोडक्शन दिया हुआ है, all question are to be attempt, मतलब दिए हुए सभी प्रश्नों को हल करना है, जिसमें सेक्शन एक की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एक दिया हुआ है, Abdul Kalam has said the whole foundation of science is. खाली स्थान दिया हुआ था, इसमें दिया हुआ था क्वेश्चनिंग, नॉलेज एंड आंसर, तो इसमें हमारा आंसर होगा क्वेश्चनिंग। दूसरा नंबर दिया हुआ है चूज द करेक्ट ऑप्शन, मतलब हमको सही उत्तर चुनकर लिखना है। The idols of Lord Sundareshwara and Meenakshi are taken out idol means दिया हुआ था अपने पास ऑप्शन दिया गया है इमेज, स्टेचू, फोटो। तो इसमें हमारा सही आंसर था स्टेचू, जिसने जिसे हमने भर दिया है। अगला क्वेश्चन है Gandhi was a very shy child, इसमें दिया हुआ था ऑप्शन में underline the adjective in the sentence, इसमें हमको एडजेक्टिव बताना था, विशेषण। तो इसमें क्या विशेषण है, जिसमें दिया हुआ है से, जिसको अंडरलाइन कर दिया गया है, तो इसका आंसर था से। क्वेश्चन नंबर चार है fill in the blank in the correct form, इसमें हमको करेक्ट फॉर्म में सही आंसर भरना है। ए एंट इज खालिस्तान दिया था, देन ए माउस, चींटी कैसा है माउस की तुलना में, तो इसमें है स्मॉल का क्या हो जाएगा, चींटी का, चींटी चूहे से क्या है बहुत छोटा, इसलिए यहाँ पे क्या देंगे, भरा जाएगा वहाँ पे स्मॉलर। तो हमारा अगला क्वेश्चन है change the voice of following, अब हम change the voice of following को हल करते हैं। A the president will give award to the winners, इसको हमको बनाना है एक्टिव पैसिव में, तो इसका चेंज हो जाएगा, क्या हो जाएगा यहाँ पे, the winners will be given award by the president. इसमें हम लोग क्या करते हैं एक्टिव पैसिव बनाने में सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट में और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट में लिख देते हैं। मतलब क्रिया बस बीच में रह, बीच में रहता है और उसमें हम लोग थर्ड पर्सन का, थर्ड मतलब पास्ट पार्टिसिपल रूप में लिख देते हैं क्रिया का तीसरा रूप। बी नंबर दिया हुआ है you will win the match, तो यहाँ भी हो जाएगा लास्ट में दिया हुआ है the match और शुरू में आ जाएगा। और ये है फ्यूचर टेंस का, प्रेजेंट फ्यूचर सिंपल का है, तो यहाँ विल के साथ बी डाल देंगे तो क्या हो जाएगा द मैच विल बी, क्रिया दिया हुआ है विन, तो विन का थर्ड फॉर्म हो जाता है ओन, तो हो जाएगा the match will be won by you. तो हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देंगे और वीडियो को बच्चे तक भी शेयर करने का प्रयास करेंगे। अगला सवाल है हमारा they found the lost bag, तो इसमें भी है लास्ट में दिया हुआ है द लॉस्ट बैग, तो ये ऑब्जेक्ट था उसको हम लोग सब्जेक्ट बना देंगे शुरू में, तो लास्ट द लॉस्ट बैग क्रिया हुआ दिया हुआ था फाउंड, तो हो जाएगा फाउंड, तो हो जाएगा the lost bag was found by them. They का पास्ट, दे को हम लोग एक्टिव पैसिव में देम लिख देते हैं, तो दे को बदल के देम लिख दिए, तो हमारा इस प्रकार से आंसर हो गया the lost bag was found by them. जो हमारा वाक्य था पास्ट टेंस का था, इसलिए यहाँ पे वाज डाल दिए। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है describe your friend by complete the sentence. हमको अपने फ्रेंड की सहायता से इस वाक्य जो दिया हुआ है उसको कंप्लीट करना है। तो यहाँ दिया हुआ है माय बेस्ट फ्रेंड नेम, अपने बेस्ट फ्रेंड का नाम लिखना था तो मैंने लिख दिया Arun Kumar. He oblique she is. अगर आप लोगों ने वहाँ पे लड़के का नाम लिखा है तो ही लिखेंगे और लड़की का नाम लिखे हैं तो सी लिखेंगे। जैसे कि मैंने लड़के का नाम लिखा है इसलिए यहाँ पे ही होगा और सी को काट देंगे, ईयर डाल देंगे फिफ्टीन ईयर्स एज, मतलब आठवीं लगभग में सभी का पंद्रह साल हो जाता है, इसलिए अपने दोस्त का नाम में पंद्रह साल ही लिख देंगे। अगला दिया हुआ है ही एंड सी, तो यहाँ पे सी को मैंने काट दिया, ऊपर में नहीं काट पाया था, ही को काट दिया है। Is my brother, he is my brother, he lived ही और सी दिया हुआ तो ही को काट दे, सी को काट देंगे तो ही लिव्ड, लिव बटई केला, ये हमारा एड्रेस है, बटई केला लिख दिए उसको। और क्वेश्चन नंबर सात है, क्वेश्चन नंबर छः कंप्लीट हो चुका है, तीन नंबर का था। और क्वेश्चन नंबर सात है, write a letter to your friend asking him to go you for picnic to Khairagarh. इसमें क्या करना है, हमें एक लेटर के माध्यम से अपने दोस्त को पिकनिक के लिए निमंत्रण भेजेंगे और उसमें पिकनिक के लिए उसको बुलाएंगे अपने यहाँ। तो मैं अपने मित्र को पत्र लिख रहा हूँ, लेटर लिख रहा हूँ। My dear friend Arun, I am going to for a picnic to Khairagarh from दस एक दो हज़ार बाईस, दस जनवरी एक हज़ार बाईस। You are invited to attend it's please to come to me sincerely your, sincerely yours. तो ये हमको अपने दोस्त को खैरागढ़ पिकनिक के लिए निमंत्रण देना था, जिसे मैंने अपने दोस्त को निमंत्रण दे दिया हूँ। अगला हमारा सवाल है क्वेश्चन नंबर एट, दिया हुआ है Arun I am going to Delhi. सवाल दिया हुआ है और उससे संबंधित कुछ प्रश्न नीचे दिए गए हैं। Das, where are you going? Arun, Monday by Sarnath Express. Das, oh tomorrow. Answer the following question. तो ऊपर के सवाल को हम लोग अच्छे तरीके से पढ़ेंगे और नीचे दिए गए प्रश्नों को हल करेंगे। तो चलिए हम लोग हल करते हैं। हमारा सवाल है who is going to Delhi, मतलब दिल-, दिल्ली कौन जा रहा था। तो आंसर है, ऊपर में पढ़ चुके हैं, I am going to Delhi लिखा हुआ है अरुण, इसलिए हम लोग आंसर देंगे Arun is going to Delhi. Question number दो, टू हुम is talking, मतलब वो किससे बात कर रहा था। तो वहाँ पे दिया हुआ है दास से, तो लिख देंगे Arun is talking to Das. C number है सारनाथ एक्सप्रेस, एक्सप्रेस is, मतलब सारनाथ एक्सप्रेस क्या था, बस है, ट्रेन है, तो वहाँ पे हम लोग क्या डाल देंगे, ट्रेन, क्योंकि सारनाथ एक्सप्रेस क्या है, ट्रेन है। अगला क्वेश्चन था when is Arun going, Arun कब जा रहा था। तो Arun is going to Monday, Arun कब जा रहा था, मंडे मतलब सोमवार को।
One we on which day did Arun and Das chat, मतलब अरुण और दास कौन सा दिन चैटिंग कर रहे थे। Arun and Das are chatting on Sunday, क्योंकि वहाँ पे हमारे पास क्या दिया हुआ था, टुमारे टुमारो, और जाने वाला था अरुण सोमवार को, इसलिए हमारा चैटिंग डेट कब हो जाएगा, संडे। अब हम अपने अगले सवाल की ओर चलते हैं जिसमें दिया हुआ है rewrite using the correct spelling of the word which are wrongly spelled. There is a park, park का स्पेलिंग गलत है, पी ई आर के, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, P A R K. Near my house, यहाँ पे हाउस का स्पेलिंग गलत है, H U O S E नहीं होगा, H O U S E हो जाएगा। This are to, to का यहाँ स्पेलिंग गलत है, तो ये टी, टी का क्या हो जाएगा, T W O. Swing and the slides, childrens play on them, I go there every day. तो यहाँ पे अपने को सेम उतार देना है, पार्क और हाउस और टू, इसको हमने टिक मार दिया है। पार्क को ई के जगह ए डाल देना है, हाउस का स्पेलिंग आगे पीछे है, और टी, टी डब्ल्यू ओ दिया हुआ, डबल ओ दिया हुआ है, इसको टी डब्ल्यू ओ करना है। तो इसका आंसर नीचे लिख देते हैं। तो हमने उसको लिख दे रहे हैं, सेम उतार देंगे स्पेलिंग को चेंज करके। There is a park near my house, there are two swings and a slide, childrens play on them, I go to there every day. तो हमारा क्वेश्चन टेन कंप्लीट हो जाता है। अगले सवाल की ओर हमारा क्वेश्चन नंबर दस है, write five sentence about tree. तो हमको दस वाक्य मतलब फाइव सेंटेंस लिखना है पेड़ के विषय में, जिसका आंसर आप लोग को नीचे नहीं ना, ना, ना देखें, क्वेश्चन के ऊपर में दिया हुआ है, थोड़ा सा बाय मिस्टेक गलती हो गया था, तो इसका आंसर हम लोग ऊपर की ओर देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन के नीचे में। तो दिया हुआ है, पांच सेंटेंस बनाए हैं। पहला है tree are very important to our environment, मतलब पेड़ हमारे पर्यावरण के लिए बहुत ही क्या है, लाभदायक है, उपयोगी है। There are various of tree around, हमारे आसपास में कई प्रकार के पेड़ पाए जाते हैं। It give oxygen, वह हमें ऑक्सीजन देता है।
Tree provide us fruit, flower, wood E T C. वह उससे हम लोग फल, फूल और लकड़ी प्राप्त करते हैं। Tree are our neighbour falling friend. पेड़ हमारे लिए एक अच्छे दोस्त की तरह है। हमारा अगला वाक्य प्रश्न नंबर ग्यारह की ओर अब हल करने की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर ग्यारह, सेक्शन बी, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, पंचुअल द सेंटेंस. हमको दिए गए शब्दों को पंचुअल वाक्य बनाना है, मतलब सही गलत कुछ लिखा हुआ है उसको सुधार करके लिखना है। जैसे दिया हुआ ए नंबर में the teacher ask there are you going, तो यहाँ पे क्या है, आस्क के पास कोमा छूटा हुआ है तो यहाँ पे डाल देंगे द टीचर्स आस्क, मतलब आस्क से पहले कोमा डाल देना है, फिर वेयर आर यू गोइंग. ये मतलब क्या है, ये क्वेश्चन मार्क है, तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क भी डाल देने से चल जाएगा। माई बी नंबर है my father's name is Gopal Das, तो यहाँ पे माई फादर्स के पास एस्ट्रोफी एस छूटा हुआ था, एस के बाद उसको डाल दिए तो my father name is Gopal Das हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह, डिटेक्ट्स दिस वर्ड, मतलब do not write to black board. हमको यहाँ पे जो नीचे दिया हुआ है शब्द जैसे दिया हुआ था हर्मिट, गार्डनर, इनफ और थ्रस्टी, इसको हमको बोलना था लेकिन प्रश्न पेपर में पहले से ही दिया हुआ था, इसलिए इसको कुछ चेंजिंग नहीं करना है, स्पेलिंग लिखा दिए तो भी चल जाता। हर्मिट माने क्या होता है संन्यासी, गार्डनर माने होता है माली, इनफ माने पर्याप्त और थ्रस्टी माने प्यासा। एक्चुअल में इन प्रश्नों को पेपर में नहीं देना था, हमको अपने हिसाब से कोई भी शब्द बच्चे को बोलते और वो लिख लेते तो इनका प्रश्न नंबर बारह का आंसर हो जाता। अब प्रश्न नंबर तेरह की ओर चलते हैं। Fill in the blanks using the correct option. A I went to Agra to see, ये आर्टिकल दिया हुआ है और खाली स्थान ताज लिखा हुआ था, आर्टिकल में है ये A N the, A N the, तो यहाँ पे द हो जाएगा। द बॉयस खाली स्थान दिया हुआ था is dancing is my brother, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा विच हु वाट, तो यहाँ पे हु भर भर देंगे। क्वेश्चन सी है he is suffering from malaria, जो हम लोग सब फीवर के लिए लिप्स सर्टिफिकेट लिखते हैं, उसमें भी दिया रहता है सफरिंग फ्रॉम फीवर, तो उसी के हिसाब से डायरेक्ट भी लिख देंगे तो सही हो जाता है, इसलिए यहाँ पे फ्रॉम ही सही होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह, कंप्लीट द कन्वर्सेशन. यहाँ पे कुछ वाक्य, शब्द वाक्य दिए हुए हैं, इसको बातचीत के तरीके द्वारा पूर्ण करना है। Mona, what's picture is this. Mona कहती है ये किसका पिक्चर है। मीना कहती है दिस इज our farm. वो बोलती है हमारे फार्म का पिक्चर है। मोना, तो इसको पूरा करना है, यहाँ खाली स्थान दिया हुआ था तो लिख देंगे यहाँ पे Mona what's grow is this. यहाँ पे क्या उगाया जाता है, तो यहाँ पे शब्द दिया हुआ था ग्रो, तो यहाँ पे ग्रो ही डालना था। मीना बोलती है this is my, this is rice. तो यहाँ पे उगाते क्या है हम लोग, राइस और वेट, मतलब गेहूँ और चावल के विषय में दिया हुआ था, तो दोनों में से कोई लिख सकते थे। तो हमारे पास हो जाएगा this is rice. Mona, do you have any animal. Meena बोलती है वी हैव सम एनिमल्स, मतलब हमारे पास कुछ जानवर हैं। Mona, do you have some water. बोलती है उसके बाद क्या तुम्हें पानी चाहिए। अब सेक्शन बी ख़त्म हो चुका है, अब सेक्शन सी की ओर चलते हैं, जिसमें दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, arrange re rearrange to form the name of fruits. यहाँ पे कुछ फलों के नाम स्पेलिंग आगे पीछे करके दिया हुआ था, जिससे पहला था, पहला बना बनाना, दूसरा था ग्रेप्स, और तीसरा बनता है एप्पल, और चौथा बनता है गुआ। प्रश्न नंबर सोलह की ओर चलते हैं। Fill in the blanks using the correct option. तो हमको यहाँ पे खाली स्थान को भरना है उचित ऑप्शन से, मतलब उचित शब्दों के द्वारा भरना है। They are going by a और अन, तो यहाँ पे अन हो जाएगा auto rickshaw. Reema and Seema, तो रीमा एंड सीमा है मतलब दो जन है, तो ये बहुवचन में है इसलिए इज नहीं लगेगा, वहाँ पे आर हो जाएगा। Reema and Seema are playing chess. The frog jump from my hand, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हैंड पे आया इनटू, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा इनटू टू वेल, मतलब कहाँ से आ गया वो। ये हमारे पेपर का लास्ट क्वेश्चन है, describe your pet animal in three sentence, मतलब पालतू जानवर के विषय में तीन वाक्य लिखना था। तो लिख देते हैं हम लोग, the cow is a pet animal, गाय गाय क्या है, एक पालतू जानवर है। We worship हर, हम उसकी क्या करते हैं, पूजा करते हैं। The cow is very useful animals, useful us. गाय क्या है? हमारे लिए बहुत उपयोगी है। She give milk, वह हमें दूध देती है। इस प्रकार हमारा मिड लाइन आकलन गणित अंग्रेजी पेपर ख़त्म हो जाता है। तो साथियों, अगर अभी तक भी आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब लाल अक्षर में लिखा हुआ है, उसको प्लीज़ दबा दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि आप लोगों के पास हम इसी प्रकार का वीडियो और भी लाते रहेंगे और आप लोगों को संतुष्ट करते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।